बिग बॉस 13 के कंटेस्टन पारस चाबरा की रूमर्ड गर्फरेंड अकांशा पूरी ने किया है एक बड़ा खुलासा। आखिर कौन से राज से परदा उठाया अकांशा ने? तो आई ये जानते हैं। बिग बॉस 13 वीकेंड का वार के एपिसोड में, मॉडर टरंड आक्टर पारस चाबरा एक बार फिर से भड़क उठे बॉलिवूड अन टीवी आक्टर सिधा शुकला पे। दरसल पारस का ये भड़का हुआ रूप बॉलिवूड आक्टर सिधात मलहोतरा और रितेश देश्मुक के प्रेजन्स में देखा गया था। उनकी अप्रोच के दोरान अकांशा ने रिवील किया कि आखिर क्यों पारस हमेशा अंगरी हो जाता है सिधा शुकला पे। अकांशा ने कहा कि पारस से रिलेशन्शिप के बाद सिधार शुकला से केवल एक बार पब्लिक ली मिली हूँ। अकांशा से ये पूछा गया कि क्या वो सिधार शुकला तब करीब आये जब उनका पारस से ब्रेक अप हो गया था। अकांशा ने जवाब में कहा ये सच नहीं है पारस मुझे छोड़ कर पवित्र पुन्या के पास गये थे। हाला कि उसके बाद भी मैं सिंगल थी। मेरी उस वक्स सिधार शुकला से बाची शुरू हुई थी। लेकिन जैसे मैंने पहले भी कहा है कि हमने एक दूसरे को डेट नहीं किया था। हम दोनों को पब्लिक प्लेस पर एक साथ देखा गया था। इस कारण लोग अफैर के अनुमान लगाने लगते है। जब इंटर्व्यू में सिधार के बारे में पूछा तो पूरी ने ये बताया कि सिधार काफी प्राइविट परसन है, वो अपनी परसनल लाइफ के बारे में किसी से बात नहीं करते है। अगर वो किसी रिलेशन्चिप में भी थे तो उन्होंने मुझे नहीं बताया था। फ़रदपूरी added on the problems she faced with परस on her bond with सिधार. She replied, जब दोस और साथ में काम करने वाली की बात हो तो बॉइफरेंड थोड़े पॉइसिव हो जाते है। परस भी काफी पॉइसिव बॉइफरेंड है। हम तो व्यूवर्स है न ये रियर लाइफ वाला लव ट्राइंगल जैसा स Do let us know your views on the same. तब तक बने रहिए हमारे साथ for news, updates and gossips.